दोस्तों Technicalmasti चैनल पर मस्ती ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम Unboxing और Comparison करने जा रहे हैं realme narzo n53 का सीधा iphone 14 Pro Max से। अब आप सोच रहे होंगे इन दोनों स्मार्टफोन का तो कहीं से Comparison पॉसिबल नहीं है, लेकिन दोस्तों narzo n53 में कई सारे ऐसे फीचर्स हैं जिस वजह से यहां पर इसका Comparison iphone 14 Pro Max से करना पड़ रहा है। वैसे दोस्तों प्राइस की बात करें तो narzo n53 आपको अमेजन पर आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा, four G B sixty four G B variant. और वहीं बात करें iphone 14 Pro Max की तो one twenty eight G B variant का जितना प्राइस है उतने में तो narzo n53 के लगभग चौदह स्मार्टफोन आ जाएंगे दोस्तों। तो ये आपको एक लाख सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिलेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इन दोनों स्मार्टफोन की Unboxing और Comparison करेंगे एक साथ, देखते हैं क्या क्या सिमिलरिटी है दोनों स्मार्टफोन में, कौन सा स्मार्टफोन रहेगा आपके लिए बेस्ट। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स ये है दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स। सबसे पहले तो हम शुरुआत narzo n53 से करेंगे। तो दोस्तों इसका बॉक्स आपको ब्लू कलर का देखने को मिलेगा, जहां व्हाइट कलर में आपको सारी डिटेल्स मेंशन मिल जाती है। नीचे realme की ब्रांडिंग, बैक साइड में हाईलाइट फीचर्स मेंशन किए गए हैं जिन्हें मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। चलिए दोस्तों इसके बॉक्स को ओपन करते हैं। तो जैसे ही आप बॉक्स ओपन करोगे सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स पाओगे जिस पर फील द पावर लिखा है, बैक साइड में सिम इजेक्टर पिन और अंदर आपको फोन को सेफ्टी देने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का टीपीयू केस मिल जाता है अच्छी क्वालिटी का, और quick start guide user manual. इसके बाद रखा है स्मार्टफोन, फिलहाल के लिए इसे साइड रख लेते हैं दोस्तों। और अब इसके अंदर देखें तो आपको एक बड़े साइज का हैवी चार्जर अडेप्टर मिलता है दोस्तों, व्हाइट कलर का, जो है 33 वोल्ट का सुपर वोक चार्जर, जो कि मोबाइल को 30 मिनट में ही 50% चार्ज कर लेगा। इसके बाद आपको मिलती है एक व्हाइट कलर की यूएसबी केबल, जिसे चेक करने पर यह निकल के आती है type A to type C USB cable. Length और क्वालिटी केबल की बहुत बढ़िया मिल जाती है। अब डायरेक्ट आते हैं आईफोन पर। इसका बॉक्स काफी स्लिम आपको मिलता है, बहुत ही पतला बॉक्स जिस पर आईफोन का स्टिकर आईफोन लिखा हुआ है और फ्रंट साइड में आपको मोबाइल का पूरा डिजाइन बॉक्स में ही देखने को मिल जाता है। और इसके बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स भी मेंशन किए गए हैं। बॉक्स ओपन करते ही आपको सबसे ऊपर स्मार्टफोन ही रखा हुआ नजर आएगा। फिलहाल के लिए इसे साइड रख लेते हैं। अंदर आपको type C to lighter cable मिलती है और काफी थिक केबल है। आपको इसके अंदर एक एप्पल का स्टिकर मिल जाता है जिसे आप कहीं भी चिपका सकते हैं। बाकी quick start guide, user manual, cover आपको नहीं मिलेगा।
चार्जर भी आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा दोस्तों इसके साथ, और चार्जर 20 वॉट तक का ही सपोर्ट करता है ये स्मार्टफोन। लेकिन दोस्तों ये 33 वॉट का फोन जो है इस फोन को चार्ज करेगा 30 मिनट में 50%, और आईफोन का जो चार्जर है 20 वॉट का वो भी 30 मिनट में 50% चार्ज कर लेगा इस फोन को। और ये है दोनों स्मार्टफोन। दोनों स्मार्टफोन की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया है, देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन जल्दी ऑन होता है। दोस्तों यहां पर फ्रंट साइड से देखिए दोनों स्मार्टफोन को एक जैसे लग रहे हैं, कोई अंतर नजर नहीं आ रहा होगा। आईफोन ऑन हो गया है दोस्तों, जबकि रियलमी अभी ऑन होने के लिए तरस रहा है दोस्तों। साइज में बड़ा है realme narzo n53 iPhone से। इन हैंड फील आईफोन काफी ज्यादा भारी लगता है दोस्तों हाथ में। अब आपको दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल दिखाता हूं। देखिए दोस्तों ये हैं दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल, और देखिए यहाँ पर कितने हद तक कॉपी किया गया है नार्जो की ओर से। जो कैमरा मॉड्यूल है बिल्कुल सेम आईफोन के जैसा ही बनाया है यहाँ पर नार्जो ने। करीब से भी देखिए दोस्तों, तीनों लेंस बराबर साइज के, तीनों लेंस बराबर साइज के, बिल्कुल सेम जगह पर फिट किए हैं। और ये हल्का सा उभार आपको दोनों में दिख रहा होगा गिलास वाला, जो एक जैसा लग रहा है दोनों स्मार्टफोन में। एक गोला यहाँ पर भी ऐड कर देते नार्जो वाले तो और भी बढ़िया लगता, और इस लोगों को यहाँ पर चिपका देते। बाकी दोस्तों एक बार देखिए दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल, किसका बैक पैनल आपको ज्यादा बढ़िया लग रहा है? नार्जो का काफी बढ़िया लग रहा है। नौ हजार रुपए की रेंज में इतना बढ़िया प्रीमियम फिनिशिंग वाला बैक पैनल आपको मिल रहा है। मैट फिनिशिंग है दोस्तों, ग्लोसी नहीं है। इस पर फिंगरप्रिंट तो नहीं आएंगे, ना ही स्क्रैचेस उतने आएंगे, फिर भी कवर लगा के रखिए दोस्तों। जो कैमरा लेंस है वो हल्के उभरे हुए हैं, नीचे फोन रखोगे तो लेंस पर स्क्रैचेस पक्का आ जाएंगे। नीचे नार्जो की ब्रांडिंग आपको नजर आ रही होगी। अब यहाँ पर देखें तो हम इस पर लाइट रिफ्लेक्शन देखते हैं, तो हल्का सा मूव करोगे तो कलर चेंज हो रहे हैं जो काफी बढ़िया लग रहे हैं। और इसका बैक पैनल अगर दोस्तों गलती से कभी टूट भी जाए तो मुश्किल से दो ढाई सौ रुपए का आप नया परचेज कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन दिया गया है बैक साइड में, लेकिन फिर भी टूट जाते हैं। मैंने देखे हैं दोस्तों कईयों के जो बैक पैनल हैं गिर जाए ना, कभी पत्थर पे लग जाए तो ये बिल्कुल टूट जाता है कांच की तरह। और प्राइस इतना महंगा है कि दूसरा फोन लेना ही ठीक रहेगा दोस्तों। तो देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों इसका बैक पैनल काफी बढ़िया आपको मिल जाता है, जिस पर आपको लाइट का रिफ्लेक्शन भी काफी अच्छा नजर आ रहा होगा। और दोनों स्मार्टफोन के कॉर्नर आपको राउंडेड मिलेंगे और इस साइड से बिल्कुल फ्लैट। यहाँ पर आईफोन के जो कॉर्नर हैं वो तो अलग ही लेवल के हैं दोस्तों, मेटल बॉडी है और देख सकते हैं क्या प्रीमियम फिनिशिंग आपको इसके कॉर्नर पर देखने को मिलती है, जहां राइट साइड में आपको पावर ऑन की दोनों स्मार्टफोन दे रहे हैं। फिंगरप्रिंट सेंसर आईफोन नहीं दे रहा है, जबकि आपको realme narzo n53 में जो पावर ऑन की है इसी पर फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स और ऊपर की साइड कुछ नहीं, आईफोन भी कुछ नहीं दे रहा है ऊपर की साइड। लेफ्ट साइड में आईफोन में आपको एक अलग से की मिलती है जिससे आप ऑन कर दो तो ये फोन पूरी तरह साइलेंट हो जाएगा। बड़े बड़े अमीर लोग ऑफिस में मीटिंग करते टाइम इसी की का यूज करते हैं, हम इस की का कभी यूज नहीं करते। बाकी वॉल्यूम रॉकर्स, यहाँ सिम ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर आईफोन की सिम ट्रे मिलती है जहां सिर्फ एक ही सिम लगेगा दोस्तों, लेकिन इस पर ई सिम मिल जाता है।
एक वर्चुअल सिम है और एक यहाँ पर फिजिकल सिम है, लेकिन मेमोरी कार्ड का कोई ऑप्शन इस फोन में नहीं दिया गया है, तो एक्सपेंडेबल मेमोरी तो इसमें बढ़ा नहीं सकते। बाकी बॉटम में देखिए दोस्तों, speaker, charging jack, primary mic और 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको नार्जो में मिलेगा, लेकिन आईफोन में वो भी नहीं मिलेगा। अब दोनों स्मार्टफोन की पावर तो हमने पहले ही ऑन कर ली थी, इनकी जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लिया है। अब यहाँ पर करीब से दोनों की डिस्प्ले देखिए, नार्जो कहीं से भी टक्कर नहीं दे पा रहा है, इतनी ब्राइट और कलरफुल डिस्प्ले आपको आईफोन की मिल जाती है। इस फोन को तो आप आउटडोर धूप में भी आसानी से यूज कर सकते हैं, लेकिन narzo n53 को अगर आप बहुत ही ज्यादा धूप हो वहां ले चलो तो दोस्तों आपको डिस्प्ले भी ठीक से दिखाई नहीं देगी। तो काफी बड़ा अंतर दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले में आपको मिल जाता है। बाकी दोस्तों आईफोन के आइकन आपको अलग ही देखने को मिलेंगे और नार्जो के आइकन आपको अलग ही देखने को मिलेंगे। स्क्रॉल अप करते ही यहाँ पर आपको सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। नार्जो में कुछ प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन यहाँ पर मिल जाती हैं मौजूद, हालांकि इन्हें आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। टच तो दोनों का काफी स्मूथ लग रहा है दोस्तों, लेकिन आईफोन में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ narzo n53 आता है। दोनों स्मार्टफोन के एज और बेजल्स में जमीन आसमान का फर्क आपको नजर आएगा। काफी पतले बेजल्स आपको चारों तरफ से मिलेंगे आईफोन में, जबकि नार्जो में आपको कॉर्नर और ऊपर से तो पतले पतले बेजल्स, लेकिन नीचे चिन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। इसके बाद हम बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले साइज की, तो 6.74 इंच की full H D plus I P S L C D मिलती है नार्जो में, जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred pixel, pixel density three ninety P P I की मिलती है। वहीं पर iPhone 14 Pro Max में 6.7 इंच की OLED डिस्प्ले मिलती है, जिसका aspect ratio 19.5:9, screen resolution twelve ninety into two thousand seven hundred ninety six pixel का दिया गया है, पिक्सल डेंसिटी 460 पिक्सल की आपको इसमें मिलती है। थिकनेस 7.4 mm की मिलती है नार्जो में और आईफोन में 7.8 mm की, यानी कि दोस्तों narzo n53 पतला है आईफोन से, तो थिकनेस में यहाँ पर जीत गया है नार्जो। बाकी वेट में भी यहाँ पर काफी बड़ा अंतर है, 240 ग्राम का है आईफोन और 182 ग्राम का है narzo n53, तो वेट में भी यहाँ पर लाइट वेट है narzo n53 का। साथ ही दोस्तों इस पर 5000 mAh की बैटरी आपको मिलती है, जबकि आईफोन पर आपको दी गई है 4223 mAh की बैटरी, तो बैटरी कम है लेकिन चलती बहुत ज्यादा है। अब दोस्तों मैंने दोनों स्मार्टफोन को चार्जर से कनेक्ट कर लिया है और अब यहाँ पर सबसे पहले आपको आईफोन का डायनेमिक आइलैंड दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यही इस फोन की खास बात है, लेकिन यहाँ पर narzo n53 में आपको ड्यू ड्रॉप नॉच डिस्प्ले नजर आ रही होगी। अब आप सोच रहे होंगे कई फोनों में ऐसी डिस्प्ले रहती है, इसमें खास क्या बात है। लेकिन दोस्तों जैसे ही मैं चार्जर का बटन ऑन करता हूं तो आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहां पर दोनों स्मार्टफोन में कुछ हुआ, तो ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर ये फैल जाएगा और ये बड़ा हो गया और यहाँ भी बन गया डायनेमिक आइलैंड। तो आईफोन में भी एक बार फिर से दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए फैल जाता है और इसके अंदर डिटेल्स लिखी हुई आती है और बिल्कुल सेम डिटेल्स यहाँ भी, यहाँ पर ये साफ साफ मेंशन कर रहा है कि 33 वोल्ट के सुपर बॉक्स से मैं चार्ज हो रहा हूँ और मैं अभी फास्ट चार्ज हो रहा हूँ। कोई लोकल चार्जर आप लगाओगे तो यहाँ पर वो सब शो नहीं करेगा। तो ये भी आपको दोनों स्मार्टफोन में कॉमन चीज मिल जाती है। तो काफी कुछ सिमिलरिटी यहाँ पर आईफोन के जैसे दे दी है narzo n53 ने इतनी कम प्राइस रेंज में, मात्र नौ हजार रुपए की रेंज में आईफोन वाली फीलिंग आपको यहाँ पर मिल रही है।